तो फर्स्ट ईयर का engineering drawing का एग्ज़ाम होने वाला है। अगर आपने साल भर में कुछ नहीं पढ़ा, हाँ मैं सही कह रहा हूँ, साल भर में अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा फिर भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं ए, इस वीडियो में एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको आप बस दस दिन तक, मतलब दस दिन को बस उसी को पढ़िएगा तो आपका पचास में पचास गारंटीड आ जाएगा। अगर आप मन लगाकर दस दस दिन को उसी को पढ़ते हैं, बस दस दिन में ही पचास में पचास लाने का ये ट्रिक है। तो वीडियो को आगे चलाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अगर वीडियो अच्छा लगता हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर वीडियो को कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो यहाँ पर देख सकते हैं CBSE English medium हमारे चैनल का नाम है engineering drawing most important topic. इसमें मैं आपको दो ऐसे टॉपिक बताने वाला हूँ जिसको आप 10 दिन के अंदर बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये जो है फर्स्ट ईयर के लिए है। अगर कुछ भी नहीं पढ़ा फिर भी आप इसको करेंगे तो आप बेहद अच्छे नंबर से यानी 50 में 50 ला सकते हैं। तो चलिए बता देता हूँ कि दो कौन-कौन से टॉपिक हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला जो टॉपिक है free hand sketch of hand tools. यहाँ पर मेरे हैंड टूल्स यहाँ पर लिखे गए हैं, जैसे screw driver, hammer, hammer, mallet, file, hand saw, tenon saw, pipe cutter, scissor, pipe wrench, spanner set, crimping tools, standard wire gauge, T square, set square. यहाँ पर सारे जो प्लायर हैं और ये सारे टॉपिक को आप फ्री हैंड डायग्राम में बना लेते हैं। ये जो सारे टूल्स हैं तो आपके इन्हीं में से कम से कम एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन आते ही हैं, तो आप इनको कर लें। और जो हमारा दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इससे करीब तीस से चालीस नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो दूसरा पॉइंट क्या है, प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे पिक्टोरियल प्रोजेक्शन, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, इसमें पढ़ने हैं फिर, लेकिन मैं आपको इम्पोर्टेंट भी बताऊंगा, लेकिन पहले पूरा बता देता हूं। Pictorial, orthographic, isometric, first angle projection, third angle projection, prospective, oblique projection, ये सारे प्रोजेक्शन में ही आते हैं। तो लेकिन इतने सारे आपको नहीं पढ़ने हैं, मैं आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बताऊंगा कि आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट कौन-कौन से पढ़ने हैं, जिससे हंड्रेड परसेंट आपका आएगा क्वेश्चन एग्जाम में। तो जो इसमें इम्पोर्टेंट है वो है isometric Projection. याद रखिएगा ये isometric projection, first angle projection और third angle projection और ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, इसी से आपके ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं।